केंद्र की मोधी सरकार ने राजी उगांदी खेल रत्न का नाम बदलगा वेजर ध्यांचन रख दिया है जिसका मध्यप्रदेश भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने भी स्वागत किया जबलपूर में अल्प प्रवास पर पहुँचे वीडी शर्मा ने कहा कि आज प्रधान मंत्री ने जो निर्ने लिया है वो एतिहासिक निर्ने है भारत की टीम ने हौकी में 41 साल बाद अच्छा प्रदर्शन किया है जिसके बाद उनके सम्मान में प्रधान मंत्री का खेल रत्म मेजर ध्यांचन के नाम पर रखना ये देश के लिए सम्मान घटना नहीं है कॉंग्रेस कहे कि मेजर ध्यानचन के नाम पर नहीं होना चाहिए ना मेजर ध्यानचन जी ने देश का नाम आजादी के पहले रोशन किया था वही कमलनाथ के बालग प्रभावि दोरे पर भी भाजपा प्रदिश अध्यक्ष ने कहा कि अब आपके दोरे करने का क्या फाइदा आप अब दोरे कर रहे हैं जब सब कुछ हो गया हमारे मुख्यमंद्री शिवराज सिंग्छ चोहान और ध्रमंद्री नरत्तम मिश्रा लगातार अपनी जान को जूखिम में डाल कर मदद कर रहे हैं इसलिए कमाल नाज जी अब आपसे कुछ नहीं हो पाएगा आप न सिर्फ चल फिर सकते हैं और ना ही लोगों की मदद कर सकते हैं आज माननी प्रधान मंत्री जी ने जो निरने किया है ये एत्यासिक निरने हैं भारत को 41 साल बाद यानि 41 येर के बाद हौकी के छेतर में हमको बड़ा एक अच्छा प्रदर्शन हमारे खिलाडियों ने किया उनके सम्मान में और देश के जनमानस की आवाज पर माननी प्रधान मंत्री जी ने खेल रत्नावाड का नाम मेजर धान चंद के नाम से रखना ये सामान घटना नहीं देश की इसी का नाम नरेंद मोदी है मेजर ध्याणचंद कौन है बई मेजर ध्याणचंद के बारे में कॉंग्रेस कहे न क्योंकि मेजर ध्याणचंद ने इस भारत का नाम आजणी से पहले रोसन नहीं किया रोसन तो किया ही था ये दिखाया था कि भारत दुनिया के अंदर कहाँ पर है आज उनको सम्मान देने का काम भारत के प्रधानमंत्री नरिजिन नहीं किया मैं उनको बहुत बहुत धिर्दै से दंदेबाद देता हूं कि देशवर के खेल का सम्मान आजमानी प्रधार मंत्री जिन किया है जब सब कुछ होगया तब यह बल्ला भवन नहीं है कमलना जी जब आम मुक्य मंत्री दिन रात एक करके जान पर खेल कर बाड़ पीडितों को कैसे मदद की जाए यह मुक्य मंत्री सिवरा सिंग्च चुहां लगें मद्यप्रदेश के हमारे ग्रह मंत्री नरुत्तम मिसरा जा बिर सकते ना आप लोगों के मदद कर सकते ना किसी प्रकार की सहाथा कर सकते आप किवल ट्विटर पर ही मदद कर सकते